Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल hindi gk tricks पर। तो आज के video में हम बात करने वाले हैं जल यानी water के बारे में, यानी जल के जो प्रकार होते हैं, मृदु या कठोर, और कठोरता, परमानेंट या टेम्परेरी, सब कुछ इस video में डिस्कस करेंगे। यानी जल से अगर कोई भी क्वेश्चन बनता है तो वो I am sure यहीं से बनेगा, इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला। तो video को बस पूरा देखिए। चलिए करते हैं शुरू। जल यानी कि water, जल एक यौगिक है। क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक यौगिक है। तो जल क्या है? एक यौगिक है। इसका अणुसूत्र क्या है? एच टू ओ है। अणुसूत्र क्या होता है? ध्यान रखना आपको, एच टू ओ होता है। देखिए यौगिक क्या होते हैं? जिन्हें निश्चित अनुपात में मिला यानी मिले हुए होते हैं उनको यौगिक कहते हैं। तो ये एक यौगिक है और इसका अणुसूत्र एच टू ओ होता है। जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के भार यानी द्रव्यमान का जो अनुपात होता है वो कितना होता है? एक अनुपात आठ। वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट, ध्यान रखना क्योंकि देखिए ऑक्सीजन का जो द्रव्यमान होता है वो कितना होता है? सिक्सटीन होता है और हाइड्रोजन का एक होता है। चूंकि एच टू ओ में हाइड्रोजन के दो जो है परमाणु हैं, इसलिए इसका जो द्रव्यमान हो गया इसमें कितना हो गया? दो हो गया। ऑक्सीजन का कितना होता है? सोलह होता है। तो दो अनुपात सोलह, इसे जब हम सरल रूप में लिखेंगे तो दो से जो है दो एक बार कट जाएगा और सोलह जो है आठ बार कट जाएगा, तो कितना हो जाएगा ये? एक अनुपात आठ। काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो भार यानी कि द्रव्यमान होता है वो किस अनुपात में होता है? एक अनुपात आठ के अनुपात में। नेक्स्ट है जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का आयतन का अनुपात। तो अगर आयतन की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर जो हाइड्रोजन के परमाणु है कितने? दो, और ऑक्सीजन के कितने परमाणु है? एक, तो दो अनुपात एक होता है। जल क्या है, यानी शुद्ध जल की यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ, ये क्या है? उदासीन होता है। और इसका पीएच मान क्या होता है? सात, क्योंकि पीएच वैल्यू क्या होती है? जीरो, सात से कम जो होती है अम्लीय होती है यानी एसिडिक होते हैं, और सात से अधिक जो होते हैं वो क्षारीय होते हैं। और पूरी जो सात वैल्यू होती है वो क्या होते हैं? उदासीन होते हैं। तो शुद्ध जल की यहाँ पर बात हो रही है, इसका पीएच मान सात होता है, इसलिए क्या होता है? ये उदासीन होता है। और साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है कि शुद्ध जल जो होता है विद्युत का कुचालक होता है। शुद्ध जल विद्युत का कुचालक होता है, ध्यान रखना है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि शुद्ध जल विद्युत का चालक होता है या कुचालक, तो कुचालक आपको ध्यान रखना है। और अम्लीय जल विद्युत का सुचालक होता है। अब यहाँ पर अम्लीय आ जाए या अशुद्ध आ जाए, यानी ऐसा जल जिसमें अशुद्धियाँ मिली होती है वो क्या हो जाता है? विद्युत का सुचालक होता है, जबकि शुद्ध जल विद्युत का कुचालक होता है। चार डिग्री सेल्सियस पर जल का घनत्व अधिकतम होता है, यानी कितने डिग्री पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? तो चार डिग्री सेल्सियस पर। और काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। और चार डिग्री सेल्सियस पर ही जो इसका आयतन होता है वो क्या होता है? न्यूनतम होता है। जल का क्वथनांक कितना होता है? सौ डिग्री सेल्सियस होता है। अगर बात करें इसके गलनांक की या द्रवणांक की तो ये होता है जीरो डिग्री सेल्सियस। वर्षा जल जो होता है वो सबसे अधिक शुद्ध माना जाता है। कौन सा जल? वर्षा का जल।
जल का बर्फ में बदलना तथा बाष्प में परिवर्तित होना भौतिक परिवर्तन है। भौतिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन, आप कमेंट कीजिए अगर आपको नहीं पता। वैसे मैं आपको बता दूं भौतिक परिवर्तन क्या होते हैं। जल का जैसे कि जिनके क्या है सिर्फ भौतिक अवस्था बदलते लेकिन उनके गुण नहीं बदलते। रासायनिक परिवर्तन में क्या होता है, उनके गुण भी बदल जाते हैं। जैसे दूध से दही बनना, दूध के गुण अलग होते हैं, दही अलग होता है, टेस्ट वगैरह सब कुछ बदल जाता है। जबकि क्या होता है भौतिक परिवर्तन में अगर मान लीजिए हमने उसको रीयूज किया जाता, मतलब दोबारा उसी अवस्था में लाया जा सकता है। जैसे बर्फ़ का हम पानी बना देते हैं तो ये भौतिक परिवर्तन और पानी का हम फिर से बर्फ़ बना सकते हैं। लेकिन अगर रासायनिक परिवर्तन की हम बात करें तो दूध से हम दही बना सकते हैं, लेकिन बाद में दही से दूध नहीं बना सकते। तो ये रासायनिक परिवर्तन होता है। और जल का जो बाष्प में बदलना या बर्फ में बदलना ये क्या होता है, भौतिक परिवर्तन होता है। संपूर्ण जल यानी जितना भी उसका 97% समुद्री वातावरण में पाया जाता है, शेष बचा हुआ जो है 3% ही स्वच्छ जल है, यानी स्वच्छ जल कितना है, 3%। अब बात करते हैं जल के प्रकार की, यानी टाइप्स ऑफ water. तो नंबर एक है कठोर जल यानी हार्ड water. कठोर जल साबुन के साथ झाग यानी फैन जिसे बोलते हैं उत्पन्न नहीं करता, यानी झाग नहीं बनाता है। कठोर जल यानी कठोर जल में कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड, सल्फेट और बाइकार्बोनेट क्या होते हैं, घुले रहते हैं। कठोर जल पीने के लिए उपयुक्त नहीं होता है क्योंकि इसमें जो घुले लवण होते हैं वो स्वास्थ्य के लिए क्या होते हैं, हानिकारक होते हैं। सेकेंड टाइप है यानी जल का जो सेकेंड टाइप है वो है मृदु जल यानी सॉफ्ट water. ये क्या होता है, साबुन के साथ आसानी से झाग बनाता है और ये पीने की दृष्टि से भी उपयुक्त माना जाता है। अब बात करते हैं जल की कठोरता के बारे में यानी हार्डनेस ऑफ water के बारे में। तो सबसे पहले जो होती है नंबर एक स्थायी कठोरता यानी परमानेंट हार्डनेस। जल की स्थायी कठोरता उसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम और क्लोराइड यानी जो इसमें होता है कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट लवण घुले होने के कारण होती है। जो जल की स्थायी कठोरता होती है यानी परमानेंटली हार्डनेस जो होती है कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट के कारण होती है। जल की स्थायी कठोरता को सोडियम कार्बोनेट मिलाकर गर्म करने से दूर किया जाता है, यानी जल की जो स्थायी कठोरता होती है परमानेंट हार्डनेस होती है, इसको सोडियम कार्बोनेट मिलाकर गर्म करने से दूर किया जाता है। जल की स्थायी कठोरता उसे उबालकर आसवन करने से भी दूर हो जाती है। जल की स्थायी कठोरता दूर करने की जो मुख्य विधि है वो कौन सी है, परम्यूटेड है। ये आपको ध्यान रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है कि जल की स्थायी कठोरता दूर करने की जो मुख्य विधि है वो कौन सी है, परम्यूटेड। अब बात करते हैं अस्थायी कठोरता के बारे में यानी टेम्पोररी हार्डनेस के बारे में।
जल की अस्थायी कठोरता जो होती है इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट लवण घुले होने के कारण होती है। जल की अस्थायी कठोरता उबालकर जो है दूर की जाती है, इसलिए डॉक्टर वगैरह सलाह देते हैं कि जल को जो है उबाल कर पीना चाहिए। चाहे बाद में आप चाहे तो उसको ठंडा कर सकते हैं, क्योंकि इससे क्या होता है उबालने से इसकी जो टेम्परेरी हार्डनेस होती है वो दूर हो जाती है। जल में सोडियम कार्बोनेट डालकर उबालने से स्थायी और अस्थायी दोनों प्रकार की कठोरता दूर हो जाती है, जैसे मैंने आपको बताया है। केतली में जल उबालने पर आंतरिक परत में सफ़ेद रंग की जो होती है परत जम जाती है, जो क्या होती है कैल्शियम और मैग्नीशियम के कार्बोनेट्स होते हैं। जल का हाइड्रोजन बंध के कारण क्या होता है द्रव अवस्था में पाया जाता है। तो क्वेश्चन यहाँ से डायरेक्ट पूछा जाएगा कि जल द्रव अवस्था में किस कारण पाया जाता है, तो हाइड्रोजन बंध के कारण। जल का शुद्धिकरण पोटेशियम परमैंगनेट, क्लोरीन गैस और पोटास एलम यानी कि फिटकरी आदि द्वारा किया जाता है। अब बात करते हैं सार्वत्रिक विलायक, यानी इसे सार्वत्रिक विलायक क्यों माना जाता है। जल को सार्वत्रिक विलायक कहा जाता है क्योंकि इसमें कई पदार्थ घुलाने की क्षमता होती है, मतलब ये बहुत से पदार्थों को अपने अंदर घुला लेता है। जल का डाई इलेक्ट्रिक नियतांक अधिक होने के कारण ही इसे उत्तम विलायक जो है माना जाता है। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि कार्बनिक पदार्थ जल के सार्वत्रिक विलायक होने में अपवाद है, यानी इनको अच्छे से विलायक घुला नहीं पाता है। अब बात करते हैं ब्लू आइस के बारे में। ऐसा शुद्ध बर्फ जिसमें रोगाणु नहीं होते, जो लगभग 2000 से 3000 वर्ष पुरानी होती है, ब्लू आइस कहलाती है। ये ग्रीनलैंड में पाई जाती है, जहां इसका निर्यात जो है विकसित देशों को किया जाता है और ब्लू आइस का प्रयोग विस्की बनाने में किया जाता है। तो ये विस्की वाला आपको ध्यान रखना है टॉपिक। क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछा जाएगा कि ब्लू आइस का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है, तो विस्की के लिए। या विस्की बनाने में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है, तो ब्लू आइस का। तो यहाँ पर हमारा ये आज का वीडियो कंप्लीट हो जाता है। आई होप वीडियो आपको पसंद आया हो। इसको लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपना फीडबैक हमें कमेंट कीजिए और बने रहिए चैनल के साथ, सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।